KP COLLEGE AHORE की यूट्यूब क्लासों में आप सभी विद्यार्थियों में भरत कुरान तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं। प्रिय विद्यार्थियों, हम सामान्य हिंदी के अंतर्गत पढ़ रहे हैं एक विधा जिसका नाम है आत्मकथा। पहले तो हम ये स्पष्ट कर लेते हैं कि आत्मकथा और जीवनी में मोटे-मोटे तौर से कौन सा अंतर है। तो आत्मकथा व्यक्ति जब, लेखक जब अपने लिए लिखता है वो आत्मकथा है, और किसी अन्य के ऊपर जब लिखता है तो वो जीवनी कहलाती है। तो यहाँ पर एक ऐसी विधा है आत्मकथा, और उस आत्मकथा का नाम है अपनी खबर। और इन दिनों ये गाना भी चल रहा है, अपनी खबर किससे कहे हम, है ना, अपनी खबर, खुद की खबर। और इनके लेखक हैं पांडे बेचन शर्मा उग्र। उग्र इनका टाइटल है, इन्होंने खुद ने रखा है, पांडे बेचन शर्मा उग्र। तो हम पढ़ने की कोशिश करते हैं इस आत्मकथा को कि उन्होंने क्या लिखा है, किस तरह से मोटिव किया। मन की बेचन पांडे वल्द बैजनाथ पांडे, वल्द यानी पिता का नाम, सनोप अपने कहते हैं फलाना राम सनोप फलाना राम, वही बात। मन की बेचन पांडे वल्द बैजनाथ पांडे, उम्र साठ साल, कोम ब्राह्मण, ब्राह्मण का मतलब ब्राह्मण, पेशा अखबार नवीसी, पेशा यानी कामकाज, अखबार नवीसी अखबार का काम करना, पत्रकारिता का काम करना, और अफसाना नवीसी, अफसाना गाने को जोड़ना करना, गाने बुनना, गाने गाना। साकिन मोहल्ला सद्दूपुर चुनार, जिला मिर्ज़ापुर, उत्तर प्रदेश। हाल मुकाम कृष्णनगर, दिल्ली इकतीस। तो इनका एड्रेस तो आपसे नहीं पूछेंगे, पर ये पूछ सकते हैं मोटे तौर पे दो नंबर का जो प्रश्न आएगा उसमें कि मूल कहाँ के निवासी थे, या फिर वर्तमान में जब वो रहने लगे तो कहाँ पे रहने लगे। तो पहले तो उत्तर प्रदेश में थे और फिर दिल्ली में आ गए थे। आज जिंदगी के साठ साल सकुल सकुशल समाप्त होने के उपलक्ष्य में उन्हें, जो कि मुझे कम या बेश जानते हैं, बेश यानी बहुत अच्छा, जैसे होता है ना बेश कीमती, कीमती होता है एक बेश कीमती, तो बेश का मतलब बहुत अच्छे से जानते हैं। अपने जीवन के आरंभिक बीस वर्षों की घटनाओं से कसमसाती कहानी सुनाना चाहता हूँ। साठ साल की उम्र में इन्होंने ये लिखना शुरू कर दिया। कितने वर्ष की उम्र में? साठ वर्ष की। तो ये कह रहा है कि मैं, ये कह रहे हैं, सॉरी कह रहा नहीं, कह रहे हैं, क्योंकि हिंदी के विशद है, तो इनका नाम, इनकी किताबों को, इनकी ऐसी ऐसी किताबें हैं कि इनका इनकी किताबों को हाथ लगाने से पहले भी हाथ धोने पड़ते हैं, इतनी पवित्र इनकी किताबें हैं, इतने अच्छे विशद हैं, तो इनका नहीं कह सकते, इनके हो जाएगा। तो ये कह रहे हैं मैं साठ साल का हूँ फिलहाल और मैं अपनी जीवन की आत्मकथा शुरू कर रहा हूँ और मैं ये चाहता हूँ कि मैं बीस वर्ष से शुरू करूँ। कहाँ से शुरू करूँ? बीस वर्ष से। तो वो क्या कह रहे हैं उसको हम पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। मोटे मोटे तौर पे कुछ बातें हैं जो आपको याद रखनी पड़ सकती हैं। तो इसके लिए क्या करना चाहिए कि अपने पास में एक डायरी रखा करो, एक रजिस्टर रखा करो और जो इंपॉर्टेंट बातें हैं उसमें नोटिस कर लिया करो। ठीक है सर। विक्रमी संवत के उन्नीस सौ सत्तावनवें वर्ष, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन विक्रमी संवत ईस्वी नहीं है साहब, कौन सा है? विक्रमी संवत। यानी एक घटना होगी लगभग उन्नीस सौ के आसपास के। विक्रमी संवत उन्नीस सौ सत्तावनवें वर्ष के पौष शुक्ल अष्टमी की रात साढ़े आठ बजे मेरा जन्म यूपी के मिर्जापुर जिले की चुनार तहसील के सद्दपुर नामक मोहल्ले में बैजनाथ पांडे नामक कोशी गोत्रोत्पन्न, गोत्र में उत्पन्न, दीर्घ इसमें हो जाएगी गुण संधि, गोत्र धन उत्पन्न और गोत्रोत्पन्न, गोत्र में उत्पन्न सरयू पारीण ब्राह्मण के घर हुआ था पौष महीने में, और पौष महीने की शुक्ल अष्टमी को। भी लोक देवता तो है नहीं कि भी गोगा जी का जन्म कब हुआ इसलिए याद रखना पड़ेगा, तो इनका इतना याद रखने की जरूरत नहीं भी सातम को हुआ का सप्तमी को हुआ का अष्टमी को हुआ, हातम ने हुआ, आठम ने हुआ, नम में हुआ, इतना याद रखने की जरूरत नहीं है। ठीक है। आपने पढ़ा था पूस की रात, कहानी थी, हिंदी साहित्य वालों ने तो पढ़ी होगी, ये सामान्य हिंदी में पढ़ रहे हैं पर हिंदी साहित्य वालों ने पढ़ी होगी पूस की रात, वही पौष महीना, ये पूस का मतलब पौष। तो इनका जन्म मिर्जापुर जिले की चुनार तहसील में सद्दपुर नामक मोहल्ले में हुआ और इनके पिताजी का नाम था बैजनाथ पांडे। क्या नाम था? बैजनाथ पांडे। मेरी माता का नाम जयकली, पिता का नाम क्या था? बैजनाथ पांडे। प्यारे विद्यार्थियों, पिता का नाम है बैजनाथ पांडे। इंपॉर्टेंट बातें कुछ लिखा लिख दिया करो साथ में, है ना। और माताजी का नाम है इनके जयकली। क्या नाम है? जयकली। इंपॉर्टेंट जो बातें होती है उनको अपने एक रजिस्टर में नोट कर लिया करो। और जाति से ब्राह्मण है, जिसे बिगाड़ कर लोग जयकल्ली पुकारते थे। इस नाम को मेरे मा, मा, माताजी के नाम को जयकली नाम था और जयकल्ली बुलाते थे। मेरे पिता तेजस्वी, सतोगुणी, वैष्णव हृदय के थे।
और वैष्णव जंतु तेने कहिए जो दुख पीर पराई जाने, उस व्यक्ति को वैष्णव करना चाहिए, वैष्णव कहा जाना चाहिए जो किसी और के दर्द को अपना दर्द महसूस करता है, किसी और की पीड़ा को की अनुभूति करता है। तो वैसे कि मेरे पिताजी थे, ये ऐसा पांडे बेचन जी कह रहे हैं। <clears throat> मेरी माता ब्राह्मणी होने के बावजूद, ब्राह्मण का लिंग परिवर्तन ब्राह्मणी हो जाएगा। मेरी माता ब्राह्मणी होने के बावजूद परम उग्र कराल शत्राणी स्वभाव की थी। जाति से तो हम ब्राह्मण थे, पर मेरी माता ब्राह्मणी नहीं थी, ब्राह्मणी थी पर उनके जो स्वभाव था वो शत्राणी की तरह था। चूंडावत मांगी सैलाणी सिर काट दे दियो शत्राणी, है ना, मुकुल जी की रचना है ये। <clears throat> तो क्षत्रिय का लिंग परिवर्तन क्षत्राणी हो जाएगा। तो कि मेरी माता जी बहुत उग्र स्वभाव के थे, बहुत जल्दी गुस्सा आ जाना वगैरह। मेरे एक दर्जन भाई बहन थे, हम बारह भाई बहन थे। मैं नहीं, मतलब इनकी बात हो रही है ना, जिनमें अधिकतर पैदा होते ही या साल दो साल के होते होते प्रभु के प्यारे हो गए थे, काफ़ी सारे मर चुके थे। पहले भाइयों के नाम देवी चरण, उमा चरण, श्री श्री चरण, श्यामा चरण, रामाचरण आदि थे। ऐसे ऐसे के नाम थे मेरे भाइयों के। इनमें अधिकतर बच्चे दगा दे गए थे, अतः मेरे जन्म पर कोई खास उत्साह नहीं प्रकट किया गया। सब छल बचे, जिनका भी जन्म हुआ सब धीरे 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 करके मर गए। तो मैं जब पैदा हुआ तो पिताजी ने उम्मीद लगाई थी कि ये भी चला जाएगा, इसलिए कोई खास खुशी का माहौल नहीं था। मैं भी कई दिवंगत अंग्रेजों की राह न लूँ, अतः तय ये पाया कि पहले तो मेरी जन्म कुंडली न बनाई जाए। जन्म कुंडली बनाते थे कि मेरे पिताजी मेरे भाइयों की, अब की बार मेरी नहीं बनाएगी। साथ ही जन्मते ही मुझे बेच दिया जाए, और जन्म के साथ मुझे बेच दिया जाए एक बार किसी और को, ताकि मैं जिंदा रह सकूं, इस घर में रहूंगा तो मर जाऊंगा। सो जन्मते ही मुझे यारों ने बेच डाला, और किस कीमत पर? मैं टके पर एक, उसका भी गुड़ मंगाकर मेरी माँ ने खा लिया था। एक टके में मुझे बेच दिया गया, और उस एक टके का जो गुड़ आया वो मेरी माता जैकलीन ने खा लिया। क्यों बेचा? इसका एक ही कारण था कि इनके जो बाकी भाई थे वो जिंदा नहीं रहे, वो सब एक एक करके मर गए थे, इसलिए इनको बेच दिया गया। अपने पल्ले उस टके में, टके में, अपने पल्ले उस टके में से एक छदाम नहीं पड़ा था जो मेरे जीवन का संपूर्ण दाम था। मुझे कुछ भी नहीं मिला उस एक टके में, जबकि मेरे पूरे जीवन की कमाई थी वो, बोलो पूरा मूल्य था मेरे जीवन का। अलबत्ता जन्मजात बीका का बिल्ला जैसा नाम तोक की तरह गले मड़ा बेचन। और वैसा ही हुआ कि मैं तो बिक गया था जन्म से, इसलिए मेरा नाम भी क्या रख दिया गया, बेचन। वैसा बिल्ला मुझे मिल गया, वैसी मोहर मुझे मिल गई और नाम रख दिया गया मेरा बेचन। बेचन नाम ऐसा नहीं जिसे ओम प्रकाश की तरह भारत पर प्रचलित कहा जाए।
यह तो उत्तर भारत के पूर्वी जिलों में चलने वाला नाम है, सो भी अहीरों, कोरियों तथा कथित निम्न वर्गीयों में प्रचलित। और ऐसा नाम जो निम्न जातियों में होता था और पूर्वी पूर्वी क्षेत्र में, वैसा नाम था ये। और इस नाम के पीछे एक ही राज था कि मैं जिंदा रह सकूं, और दूसरा कारण था इसको बेच दिया गया था, ऐसा ही नाम था। कई बार होता है ऐसा। ब्राह्मण के घर में पैदा होने पर भी मुझे ये जो मंद नाम बख्शा गया, उसकी बुनियाद में मेरी बहबूदी जिंदगी दराज की कामना ही थी। बहुत ही बुरा नाम मुझे बख्शा गया, प्रदान किया गया, बख्शीश देना, भेंट करना, उसी प्रकार से ये नाम भी मुझे दिया गया और ये मेरे लिए अच्छी बात नहीं थी, ऐसा इनका मानना था। किसी भी नाम से बेटा जीतो आज जीवन के साठवें साल में साधिकार, सधन अधिकार, दीर्घ संधि हो जाएगी, स इसमें उपसर्ग हो जाएगा। साधिकार कह सकता हूं कि मुझे ही नहीं, मौत को भी ये नाम नापसंद है। अब मैं साठ साल का हो गया और मुझे ये नाम नहीं, मौत को भी ये नाम अच्छा नहीं लगता। बेचन नाम कैसा होता है, बेचन। और लगभग भारत में ये कंडी भारत के युवाओं की ये कंडीशन है कि ग्रामीण क्षेत्र के लोगों, युवाओं की ये बोलो ऐसी हालत है कि ग्रामीण क्षेत्र के जो युवा होते हैं साठ परसेंट नहीं एटी परसेंट उनको अपने नाम से दिक्कत होती है, नाम कुछ और है और कुछ और रख देंगे, ऐसा होता है। लेकिन अब इस उम्र में तो ऐसा लगता है कि ये नाम नहीं तिलस्मी गंडा है। तिलस्मी नहीं जादुई, गंडा का मतलब कोई शस्त्र है जिसके आगे काल का हथकंड हथकंडा भी नहीं चल पा रहा है। अब ऐसा नाम रख दिया गया, अब काल भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस तरह मैं शिकायत नहीं करता। देखिए तो जहां मैं पैदा हुआ वो परिवार तो गरीब था ही, नाम भी मुझे जगन्नाथ, भुवनेश्वर, राजेश्वर, धनीराम, मनीराम, सूर्यनारायण, सुमित्रा नंदन, सच्चिदानंद, हीरानंद वात्सल्य जैसा नहीं मिला। कि इतने अच्छे नाम थे पर वैसा नाम मुझे नहीं मिला। ये अपने आसपास के लेखकों और कवियों के नाम गिना रहे कि वैसा मुझे नाम नहीं मिला। कि मैं तो गरीब था पर नाम तो कम से कम अमीर होना चाहिए था, नाम तो अमीर होना चाहिए। बोले नाम में भी तो है ही है थोड़ा बहुत। एक तो होता है कहाँ के हो, पाली, बारह, बोले छोटे छोटे कितने नाम है, बारह, पाली, और एक डोंगरपुर, हस्तिनापुर, श्री गंगानगर, मतलब इतने लंबे लंबे नाम है, लगता है कि बोले कोई खौफनाक। ये कहाँ के हो, बूंदी, कोटा, मतलब ऐसे ऐसे नाम। तो उसी प्रकार से कि मुझे धनी नाम तो कम से कम मिलना चाहिए था, मुझे ऐसा नाम मिला जो बिल्कुल गरीब नाम था, और हालांकि मैं खुद था भी गरीब।
और गोया, गोया का मतलब होता है, गोया का मतलब तो जोड़ी होता है, और गोया का मतलब होता है कि कैसे मैं समझाऊं यार, जैसे को कह सकते हैं वैसे। और गोया इससे भी मेरे दुर्भाग्य को संतोष नहीं हुआ, मेरे दुर्भाग्य को, मेरी जो, मेरे जो बुरे किस्मत हो उसको संतोष नहीं हुआ। तो मैंने अभी तुतलाना भी नहीं सीखा था कि पिता का स्वर्गवास हो गया। तुतला कब है बच्चा, जब छोटा सा बड़ा हो जाता है। तो कि मेरे जन्म होते ही थोड़े से समय बाद में मेरे पिता की मृत्यु हो गई। इसके बाद मैं अपने बड़े भाई के अंडर में आया, जो विवाहित थे, अंडर में नहीं, उनके, आ, उनके सानिध्य में, उनके सानिध्य में मैं जैसे ही आया, जो विवाहित थे और पिता के बाद घर के पालक थे। सबसे बड़े भाई उनके घर की जिम्मेदारी होती है तो वो घर को पालें, और जो सबसे बड़ी भाभी होती है उनकी भी जिम्मेदारी होती है वो घर को पालें। और जब बाड़ी खेत को खाने लग जाएं फिर क्या दशा होगी, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, है ना। तो पिता के बाद घर के पालक थे कौन? बड़े भैया। मेरे बड़े भाई ने विधि से कुछ भी नहीं पढ़ा था, विधि से तरीके से कुछ भी नहीं पढ़ा था, फिर भी बुद्धि उन्हें उनकी ऐसी तीव्र थी कि वह हिंदी तो बहुत ही अच्छी, साथ ही संस्कृत और बंगला भी खासी जानते थे, बहुत ज़्यादा। वैद्यक और ज्योतिष में भी टांग अड़ाने की योग्यता रखते थे। ज्योतिष भी जानते थे कि अगले वाले को एक बार अटका सकते थे, इतना उनको नॉलेज था। वह समस्या पूर्ति युग के कवि और गद्य लेख, लेखक भी खासे थे, अच्छा लिखते थे, समस्या पूर्ति भी कर लेते थे, अच्छी बहुत कविता भी लिख देते थे, अच्छा बहुत गद्य भी लिख देते थे। कौन? बेचन जी के बड़े भाई साहब। ठीक है, ये आत्मकथा है अपनी, और उस ये प्रश्न आपके आ सकता है, पांडे बेचन शर्मा उग्र की आत्मकथा का क्या नाम है? तो क्या नाम है? अपनी खबर। ठीक है, कौन सी, उनकी कितनी उम्र होगी जब उन्होंने लिखना शुरू कर दिया वो आत्मकथा? तो हो जाएगी साठ साल। जिला कौन सा है इनका? उत्तर प्रदेश। पिता का नाम बैजनाथ पांडे, माता जयकली, जैकली नहीं जयकली। हाँ, प्रूफ शोधन तथा पत्रकार कला से भी उनका घनघोर संबंध था। वैसे घनघोर तो नहीं कह सकते, घनिष्ठ होता है शब्द शुद्ध, शब्द शुद्धि या वाक्य शुद्धि की दृष्टि से देखा था। पर ये कह रहे हैं कि बहुत अच्छा संबंध था, मतलब कुछ गलतियां होती थी कई वाक्यों में तो इनको भैया को कहा जाता भाई ठीक करके दो, और ये करते थे। मेरे ये बड़े भाई साहब जब जवान थे तभी सनातन धर्म के भाग्य में, परिवार पद्धति के भाग्य में सर्वनाश की भूमिका लिखी हुई थी।
अतएव जाने अनजाने युग के साथ भाई साहब को भी सर्वनाश नाटक में अपने हाथों पाव में कुल्हाड़ी मारने का उन्मुक्त पाठ अदा करना पड़ा। भाई साहब भी गुजर गए। हम नज़दीक थे अतः भाई साहब का काम हमें अधिक दुखदायी एवं बुरा लगा। भैया इनसे जस्ट फर्स्ट नंबर के इनके भैया थे तो इनको बुरा लगा, बहुत दुख दुखदायी लगा। लगा दुनिया में उन जैसा बुरा कोई था ही नहीं, लेकिन जरा ही ध्यान से देखने से पता चल जाएगा कि मेरे घर में जो हो रहा था वह अकेले मेरे ही घर का नहीं, कमोबेश बहुत ज़्यादा समाज की घर घर का नाटक था। सभी घरों में होता है, ऐसा होता था। और मैं उस गली की कहानी बतला दूं जिसमें मैंने जन्म लिया था। मेरी गली में क्या होता था, अपने अपनी गलियां हैं, है ना, मेरी गलियां गलियां वो नहीं, मतलब हर जगह हर कोई मोहल्ले में जन्म लेता है, आपकी कोई ना कोई तो एक गली होगी जहाँ पे आपका जन्म हुआ है, जिस गली में आपका घर होगा। सद्दूपुर मोहल्ले की एक गली बम्बन टोली, इनकी गली का नाम क्या है? बम्बन टोली, बबन टोली, कि यहाँ पर मेरा जन्म हुआ। कहाँ पे? यूपी में। गली के इस सिरे से उस सिरे तक ब्राह्मणों के मकान के मकान एक तरफ और दूसरी तरफ भी एक तेली या दो तीन कोरियों के घरों को छोड़ बाकी ज़मीनें ब्राह्मणों की। सब मकान ब्राह्मणों के थे, एक दो कोई तेली वेली रहते थे और एक दो कोई और घर थे, बाकी सब घर थे वो ब्राह्मणों के थे। दो तीन घरों को छोड़ बाकी सभी ब्राह्मण खाते पीते खासे, एक आध तो पूंजी वाले भी बहुत अमीर थे, पैसे वाले, एक आध वैसा भी ब्राह्मणों का मकान वहाँ पे था। दक्किनी नाके पर, दक्ष दक्किनी यानी दक्षिणी, दक्किनी नाके पर भानु प्रताप तिवारी, जिनके बड़े बड़े दो मकान इनके पास में, ये नाम याद रखने की जरूरत नहीं, बड़े बड़े दो मकान। फिर गरीब मुसई पाठक, फिर मेरे पिता की योगक्षेम गृहस्थी, सच्चा भी हम ही जैसे, लेकिन वैद्य होने से उनके हाथ में कल्पवृक्ष की डाल जैसी अलौकिक विभूति हमेशा ही रही। जिस प्रकार से कल्पवृक्ष फल देता है, उसी प्रकार से मेरे मेरे जो चचा जी थे वो ज्योतिष जानते थे, और ज्योतिष जानने के कारण वो जिसको भी कुछ भी कह देते थे वो अगला वाला मान देता और उनको पैसे वैसों की आमदनी हो जाती थी, जिससे वह प्रभाव वाले और अभावहीन थे। थे तो प्रभाव है, प्रभाव वाले, पर थे अभावहीन। अगले वाले उनकी मानते तो थे पर दे देते थे, कोई नहीं देते, ऐसा ही कह रहे हैं। इसके बाद हमारे पट्टीदार भाई विंध्येश्वरी पांडे का परिश्रमी प्रसन्न परिवार, दूसरे भाई। फिर ब्रह्मा मिश्र की हवेली, जय मंगल त्रिपाठी का घर और अंत में बेचू पांडे का शहर। और अंत में मेरा मकान था वहाँ पे, बेचू पांडे।
एक भानु प्रताप तिवारी को छोड़ बाकी सभी ब्राह्मण जजमानी वृत्ति वाले थे। जजमानी का मतलब होता है, हम मांगने वाले तो नहीं कह सकते हैं, पर अपने यजमान के घर पे जाकर के वहाँ से जो भेंट दक्षिणा प्राप्त करते हैं ऐसे ब्राह्मण, है ना। हवेली वाले ब्रह्मा मिश्र की जजमानी सबसे ज़्यादा थी, वो जहाँ जाते थे बहुत ज़्यादा लाते थे। बाग बगीचे, खेती बाड़ी, लेन देन भी होता था। बेचू पांडे उनके आधे के भागीदार थे और बेचन पांडे उनमें से आधा ले लेते थे। हम लोगों की जजमानी यूं ही जय सीताराम थी, बस ठीक है भाई साहब, जो मिल गया मिल गया। कहिए हम शानदार भिखारी थे, मतलब हमारे पास में कुछ भी नहीं था, ऐसा बेचन शर्मा उग्र जी कह रहे हैं। भिखारी सड़क पर कपड़े फैलाए या गलियों में हाथ पसार कर भीख मांगता है, लेकिन हमें गरीब और ब्राह्मण जानकर जानने लोग हमारे घर भीख पहुंचा जाते थे। ये भीख भी शानदार थी तब तक जब तक ब्राह्मणों के घर में ब्राह्मण पैदा होते थे, तब तक आते थे और देते थे। लेकिन जब ब्राह्मणों के घर में ब्रह्म राक्षस ब्रह्म राक्षस पैदा होने लगे, तब तो ये जजमानी प्रवृत्ति नितांत कमीना धंधा स्वयं नीचाति नीच, नीच से नीच, दीर्घ संधि नीचाति नीच, नीत धनी अति नीच होकर भी दूसरों से चरण पुजवाना रह गई थी। यानी ये जब कोई खराब व्यक्ति पैदा हो जाए किसी घर में तो उसको ब्राह्मण ब्रह्म राक्षस के समान ही है, फिर तो वो काम बहुत ही बुरा हो जाता है। ये कथा आज से पचपन वर्ष पूर्व की है। तभी तथाकथित सनातन धर्म के नाश का आरंभ उसी अनुगामियों धर्म के ठेकेदार ब्राह्मणों द्वारा हो चुका था। सनातन धर्म में धर्म का अधर्म होना शुरू हो चुका था पचपन साल पहले। मानो तो देव नहीं पत्थर। और सीधी सी बात है, अगर आपके अंदर आस्था है और आपके अंदर विश्वास है तो किसी भी पत्थर को आप पूजने लग जाओ सच्चे मन से, उस पत्थर में भी आंखें निकल आती है, है ना। तो मानो तो देव है, नहीं मानो तो पत्थर है। और आपके अंदर श्रद्धा है तो देवालय में जाकर भी आपके प्रति आस्था पैदा नहीं करवाई जा सकती, और आपके अंदर श्रद्धा नहीं है तो तो नहीं है, और है तो आप झूठे मुंह भी किसी ईश्वर का नाम स्मरण करते हैं तो ईश्वर वहाँ मौजूद है। जिस प्रकार से मगरमच्छ की हाथी की थोड़ी सी छूट रही थी बाहर, और उसने भगवान विष्णु का नाम लिया हरि, और भगवान विष्णु को आना पड़ा, उस गज को ग्राह करवाना, उस गज को ग्राह से मुक्त करवाना पड़ा, उस हाथी को मगरमच्छ से छुड़वाना पड़ा। मानो तो देव नहीं पत्थर, धर्म विश्वास पर पनपता है। और बिल्कुल सही है, धर्म विश्वास पर पनपता है। विश्वास सभी पदार्थों का मूल है, यकीन बहुत ज़रूरी है। यकीन है तभी मैं खड़ा हूँ। अगर मैं यकीन नहीं करूँ और मैं मानूँ कि दीवार गिर जाएगी, फिर मैं यहाँ आ ही नहीं सकता। यकीन ज़रूरी है, आवश्यक है। मोहल्ले के हर एक घर, हर धन एक, हर एक हर एक घर में एक न एक ऐसा जवान पैदा हो चुका था जो पुरानी मर्यादाओं और धर्म को ताक पर रखकर उच्छृंखल आचरण में रत रहता था। धर्म को एक, एक और एक किनारे कर दिया और उच्छृंखल बनना शुरू हो गया, मनमानी करना, उदंडता वाला, कोई भी किसी के भी घर में एक न एक तो कोई न कोई पैदा हो चुका था। और घर वाले मारे मोह के परिवार के उस प्राणी का विरोध करने में असमर्थ थे। समर्थ यानी कैपेबल, असमर्थ यानी अनकैपेबल। और परिवार वाले चाह कर भी उस एक का विरोध नहीं कर पाते थे, उस एक का विरोध नहीं कर पाते थे। शास्त्रों में विधान है, नियम है ऐसा कि कुल धर्म विरुद्ध आचरण करने वाले को सड़ी अंगुली की तरह काट कर समाज तन से अलग कर देना चाहिए। कुल के विपरीत कोई भी काम करता है, अपने परिवार के विपरीत कोई भी काम करता है, तो जिस प्रकार से कोई अंगुली सड़ी हुई है तो उसको काट के अलग करते हैं, यूँ थोड़ी उसको लटकाए रखते हैं, वो पूरे शरीर को खराब कर देगा। जिस प्रकार से उसको काट करके अलग कर देते हैं शरीर रूपित शरीर से, उसी प्रकार से बुरे आचरण करने वाले को समाज से दूर कर देना चाहिए था, पर ऐसा हो नहीं रहा था। हम्म <clears throat> पर ऐसा वहां पे लिखा हुआ, शास्त्रों में ऐसा लिखा हुआ, पर ऐसा हो नहीं रहा था। हम जब तक ऐसा करते रहे तब तक समाज का स्वास्थ्य चुस्त दुरुस्त था। हम ठीक ठाक चलवा रहे थे तब तक समाज ठीक था। अब धीरे धीरे उस श्रृंखला बढ़ रही थी और समाज बिगड़ता जा रहा था। गलतीवश, मोहवश, दुर्भाग्यवश जब से हमने गलितांग को अपना अंग जानकर काट फेंकने से इनकार कर गले से लगाना शुरू कर दिया, तभी से विष सारे शरीर में व्याप्त हो गया। हमने गलतियों को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया है ना, मोहवश, जाने अनजाने में, है ना, मोह से चिपके रहने के कारण, लालच के कारण, तो धीरे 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 ये समाज में एक प्रकार से संदाड़ फैलनी शुरू हो गई। समाज विपरीत दिशा की ओर जाना शुरू हो गया और बहुत सारे नियम ताक पर रखे जाने लगे, बहुत सारी विसंगतियां पैदा हो गई समाज में। हाँ, अब से पचास पचास साठ वर्ष पहले अखिल भारतीय स्तर पर सहस्त्र सहस्त्र ऐसे ब्रह्म राक्षस पैदा हुए थे जिन्होंने कुकर्मों के स्लो पॉइजन द्वारा मारते मारते सनातन धर्म को ही मार डाला।
ब्रह्म राक्षस, बड़ा राक्षस, ऐसे ऐसे राक्षस पैदा हुए घरों में, सहस्त्र सहस्त्र, सहस्त्र का मतलब होता है हजार, हजारों, इसलिए इंद्र को बोलते हैं सहस्त्राक्ष, जिसकी हजारों आंखें हैं, है ना। तो ऐसे ऐसे समाज में पैदा हुए जो अपने कुकर्मों के कारण, बुरे कर्मों के कारण, ऐसा उन्होंने मीठा जहर, धीमा जहर उन्होंने समाज में घोलना शुरू कर दिया कि उन्होंने समाज, सनातन धर्म है, सनातन धर्म की महत्ता को खत्म कर दिया और सनातन धर्म को ही खत्म कर दिया। इस पूर्णता से कि वह सनातन धर्म तो अब पुनः जागने जीने वाला नहीं, जिसके सरगना ब्राह्मण लोग थे, मुखिया ब्राह्मण लोग थे। अब सनातन धर्म वापस नहीं आ सकता और जिसके जो हेड है वो ब्राह्मण है, ठीक है। आगे है, ब्राह्मण कुल में भी मैं पैदा हुआ हूं, ब्राह्मण कुल में मैं भी पैदा हुआ हूं, ऐसा ये कह रहे हैं। कोई पूछ सकता है कि सनातन धर्म या ब्राह्मण धर्म के इस विनाश पर मेरी क्या राय है, है ना, मेरे म, मेरा मत क्या है, ऐसा कोई भी पूछ सकता है। कौन कह रहे हैं? बेचन जी, पांडे बेचन शर्मा उग्र जी। मेरी क्या राय हो सकती है? मैं कोई व्यावसायिक राय साहब नहीं, मैं कोई व्यापारी नहीं हूं। एक प्रत्यय के कारण जो वे आगे वाला प्रारंभ वाला जो वे लिखा हुआ है वो व्या में बढ़ जाता है। कैसे? कि जैसे लिखा कैसे जाएगा? व्यवसाय, यही लिखा जाएगा, इसी तरह से लिखा जाता है। अब इसके अंतर्गत मैं एक जोड़ देता हूं, क्या जोड़ देता हूं? एक, तो क्या बढ़ जाएगा? इस एक प्रत्यय के जुड़ने के कारण यहां पर परिवर्तन हो जाएगा और ये जो अ है ना इस व्यय में, ये जो अ है ना स्वर, ये आ में बदल जाएगा। किसमें बदल जाएगा? आ में बदल जाएगा और शब्द क्या बन जाएगा? पहले तो इस प्रकार से लिख के बताता हूं, व्यवसाय और इक जोड़ दिया तो ये ई की मात्रा जुड़ेगी, कौन सी है? छोटी वाली ई, तो ये छोटी वाली ई, क है पीछे तो ये क है पीछे। पर अब यहां पे इक जुड़ने के कारण यहां पर परिवर्तन होगा और यहां पर हम अ का आ बनाएंगे। देखो अ का हमने आ बना दिया तो ये आ बना दिया और क्या बन गया? व्यावसायिक। आई बात समझ में? जिस तरह से समाज के अंतर्गत इक जुड़ता है, क्या जुड़ता है? इक। तो जैसे जोड़ देता हूं मैं समाजिक, पर इस इक के कारण यहां पे परिवर्तन होगा। ये जो अस्वर है इस अस्वर में अ की जगह आ बढ़ जाएगा। क्या बढ़ जाएगा दोस्तों? आ। तो अब हमें आ बढ़ाना है तो इस इक के कारण यहाँ आ बढ़ते ही सामाजिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सामाजिक। वैसा ही कुछ परिवर्तन वहां पे हुआ है। हाँ, जो वस्तु नष्ट जो वस्तु नष्ट होने योग्य होती है, जिसकी उपयोगिता सर्वथा समाप्त हो जाती है, वही नष्ट होती है, उसी का अंत होता है। जो नष्ट होने का लायक है वो तो नष्ट होना ही है, और उसकी उपयोगिता भी जब नहीं है तो वो तो समाप्त हो ही जाएगी, इसमें दो राय है ही नहीं। रहा मेरा ब्राह्मण कुल में पैदा होना, तो उसे मैं नियति की भूल मानता हूँ। नियति ने मेरे साथ में चल किया है, मेरे साथ में कपट किया है, और ये नियति की भूल मानता हूँ मैं, कर्मों की भूल मानता हूँ। जब से पैदा हुआ हूँ तब से आज तक शूद्र का शूद्र हूँ, मुझे ब्राह्मण का तो एहसास करवाया ही नहीं गया, ऐसे बेचन जी कह रहे हैं। जन्म ना जायते शूद्र, मनु का वाक्य है कि नहीं संस्कार द्विज मुच्यते। जन्म से सभी शूद्र होते हैं, बाद को संस्कार द्वारा नव प्रज्ञा प्राप्त कर द्विज बनते हैं। नव प्रज्ञा नई, नव यानी नया, प्रज्ञा यानी बुद्धि, नई बुद्धि के द्वारा व्यक्ति ब्राह्मण बनता है। सभी व्यक्ति शूद्र है, पर वो धीरे धीरे अपने प्रज्ञा और अपनी बुद्धि के कारण कोई ब्राह्मण बनता है, कोई वैश्य बनता है, कोई क्षत्रिय बनता है, कोई शूद्र बनता है। इस प्रकार से मनु स्मृति में कहा गया है। और ये वाक्य है वो आत्मकथा पांडे बेचन शर्मा जी की अपनी खबर में लिखा गया है, जिसको मैं बता रहा हूं आप तक, ठीक है। द्विज का मतलब होता है जिसने दो बार जन्म ले रखा हो, जिसने दो बार, एक तो पक्षी द्विज है, पक्षी इसलिए द्विज है, पहले वो अंडे के रूप में जन्म लेता है, फिर अंडा फूटता है और फिर वापस से उसका जन्म होता है वो उसमें चिड़िया के रूप में, पक्षी के रूप में, राइट। दूसरा दांत, वो द्विज है। दांत इसलिए द्विज है क्योंकि दांत का जन्म दो बार होता है, दूध के दांत फिर वापस से दांत, है ना, तो दांत भी दो बार। और एक ब्राह्मण, ऐसा कहते हैं कि ब्राह्मण का जन्म दो बार होता है, एक तो परमपिता परमेश्वर के द्वारा, एक माँ के गर्भ के द्वारा। इसलिए ब्राह्मण, पक्षी और द्विज, इनको ब्राह्मण, पक्षी और दांत, इनको द्विज कहा जाता है। तो कि मैं द्विज था पर मुझे एहसास नहीं करवाया गया। वह संस्कार पांडे बेचन शर्मा के पल्ले न तो बचपन में पड़ा था, न जवानी में और न आज तक। ये ब्राह्मणों वाले संस्कार मुझे कभी पल्ले ही नहीं पड़े। पल्ले पड़ना यानी प्राप्त होना। आदि से आज तक एक दिन, आदि से आज तक एक दिन भी जो ब्राह्मण रहा हो उसे फिर मनुष्य जन्म मिले, फिर टट्टी की हाजत सताए, फिर राम नाम के पहर अपदस्थ लेने की घृणित घड़ी उसके हाथ में आए। ऐसा ऐसा अगर एक बार भ्रम में डाल दिया जावे किसी को और उसको वापस साधारण कर दिया जावे तो वो आदमी जिस प्रकार से नहीं रह सकता, ऐसा ही कुछ आभास मुझे भी करवा दिया जाता था, मुझे भी करवा दिया जा रहा था। और अब इस साठ वर्ष की वय में, उम्र में, वय यानी उम्र, पड़ाव, इस वैसे वय का मतलब होता है एक उम्र का और इस उम्र का बीच की कड़ी, जैसे बाल्यावस्था और किशोर अवस्था के जो मिलन का टाइम पीरियड होता है उसको वय बोलते हैं, पर यहाँ पे हो जाएगा उम्र। फिर उस उम्र में कहाँ गए? हाँ, अभी साठ वर्ष की वय में यदि मैं शिकायत करूंगा, हाय रे मैं सारे जीवन शूद्र का शूद्र ही रहा, तो मुझे मुझसा मतिमंद टॉर्च लाइट लेकर ढूंढने पर भी दुनिया में नहीं मिलेगा। मतिमंद, मति यानी बुद्धि, मंद यानी कमजोर, धीमी धीमी बुद्धि वाला, तो ऐसी बुद्धि कभी नहीं मिलेगी। सो जैसे मैं स्वयं को बुरा नहीं मानता, वैसे ही शूद्र को भी बुरा नहीं मानता। ऐसा कौन कह रहे हैं? पांडित बेचन शर्मा जी। ठीक है साहब, आज हम इस वीडियो के साथ इस क्लास को यहीं पर स्थगित करते हैं। हम इस आत्मकथा का अगला अंक है अपनी खबर का, अगला अंक अगले वीडियो में लेकर के आएंगे और इस वीडियो को आप ज़रूर पढ़ेंगे, मुझे ऐसी उम्मीद है। इस वीडियो के संबंधित किसी भी तरह का कोई प्रश्न है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर छोड़िए और हमारा जो स्टाफ है उसके द्वारा बिल्कुल हर सब्जेक्ट के प्रश्नों को सॉल्व करने की पूरी पूरी कोशिश रहती है। और फिर भी कोई प्रश्न है तो आप ऑफलाइन क्लासों में ज़रूर लेकर आवे और हमारी टीम द्वारा आपकी समस्या का समाधान कर दिया जाएगा। और अगले अंक में इसी वीडियो के साथ मैं ज़रूर मिलूंगा। तब तक मैं भरत कोराना लेता हूं आपसे विदा, मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया, शब्बा खैर।